हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आज के दिन का पहला इंपॉर्टेंट वीडियो जरूर देखा होगा। यस, बाजार में आज अच्छा खासा हम लोगों को थोड़ा बहुत गिरावट देखने को यहाँ पे मिला था, तो उसके पीछे के मेजर कारण कौन से है तो इस वीडियो को चाहो तो आप लोग देख सकते हो, बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है। लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। फर्स्ट टाइम विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, FREE STOCK MARKET CLASSES को भी फॉलो कर सकते हो, लिंक ऊपर आई बटन पर या नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। सो चले दोस्तों, इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर एंड यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं रेलवे स्टॉक के बारे में। यस, दो दिग्गज रेलवे स्टॉक जो कि ऑलरेडी आप स्क्रीन के ऊपर देख चुके हैं, एक है IRCTC एंड दूसरा है RVNL। दोनों स्टॉक से रिलेटेड यहाँ पे कुछ खबरें हैं जो कि हम लोग को कवर करनी है। पहला वाला खबर बहुत ही सिंपल है तो उसको कवर यहाँ पे कर लेते हैं। सो IRCTC आप सब लोगों को पता है रेलवे का सबसे बेस्ट स्टॉक में से अगर कोई है तो IRCTC है। डेफिनेटली ये स्टॉक में इतनी काबिलियत है कि ये निफ्टी 50 का भी फ्यूचर में पार्ट बन सकता है। अभी फिलहाल 3800 पे यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इतना कमाल के रिटर्न्स के बाद एक साल के रिटर्न्स आप देखोगे 179% के रिटर्न्स है। और दोस्तों अगर हम लोग इसको ध्यान से यहाँ पे देखते तो ऑब्वियसली ये जो 179 है उसमें से ये जो रैली थी आधे से भी ज़्यादा की रैली हम लोग को अभी के जो पीरियड में देखने को मिली है उसका कंट्रीब्यूशन सबसे ज़्यादा है। सो IRCTC के रैली के पीछे के कारण हम लोग बहुत बार देख चुके हैं एंड उसमें से मेजर कारण भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं स्प्लिट। यस, IRCTC का स्टॉक यहाँ पे स्प्लिट यहाँ पे होने जा रहा है एंड स्प्लिट के लिए अगर मैं ऑलरेडी आपको सिखा चुका हूँ, दो स्टेजेस रहते हैं, first stage and second stage. First stage में रहता है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का अप्रूवल, ये सबसे इंपॉर्टेंट रहता है। ये अगर हो गया तो आप बोल ही सकते हो 99.99% आपका काम हो गया, बट स्टिल हम लोग 100% नहीं बोल सकते क्योंकि शेयर होल्डर का अप्रूवल यहाँ पे जनरल मीटिंग में लगता है। सो 29 तारीख कल के दिन में ऑलरेडी आप लोगों को यहाँ पे, अ, ये अपडेट भी दे चुका था। ये देखिए, अगर आप जाओगे शेयर होल्डिंग पैटर्न सिक्स सितंबर को ये न्यूज़ भी यहाँ पे आई थी कि 29 सितंबर को यहाँ पे इनकी एजीएम रहने वाली है। सो डेफिनेटली इस एजीएम में यहाँ पे क्या हो सकता है, जो उन्होंने यहाँ पे बोर्ड मीटिंग में जो यहाँ पे हम लोगों को स्टॉक स्प्लिट से रिलेटेड यहाँ पे चीज़ें देखने को यहाँ पे मिली थी उसको यहाँ पे सेकंड अप्रूवल भी मिल सकता है। इन शॉर्ट अगर मैं बात करूँ तो ये कॉर्पोरेट एक्शन आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है। इसमें यहाँ पे आप लोगों को एक्स डेट के यहाँ पे स्प्लिट से रिलेटेड डेटा यहाँ पे मिल जाएगा, मतलब रिकॉर्ड डेट, एक्स डेट पूरी चीज़ें सामने यहाँ पे आ जाएगी। अब उसके बाद कोई भी अनसर्टेनिटी यहाँ पे नहीं रहेगी। बहुत सारे लोगों के कमेंट्स भी आ रहे थे, सर क्या स्प्लिट कैंसिल भी हो सकता है? देखिए शेयर होल्डर अप्रूवल देंगे तो अगर वो अप्रूवल नहीं देंगे तो ऑब्वियसली हो सकता है, बट ऐसा कभी होता नहीं है। जैसे मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ कि as a share holder IRCTC का मैं भी शेयर होल्डर हूँ, डिस्क्लेमर देना चाहूँगा, तो ऑब्वियसली कौन नहीं चाहता है कि ऐसा हो। स्टॉक स्प्लिट भी हो जाएंगे, इन्वेस्टमेंट तो उतना ही रहेगा बट वो स्टॉक सस्ते दाम में मिल जाएगा। यही स्टॉक अगर आपको 3000 का अगर 100 क्वांटिटी उठाना है तो देख लेना कितना अमाउंट चाहिए, इसके ऊपर 2 जीरो और यहाँ पे जोड़ कर देख लेना, लगभग 3 लाख के आसपास चाहिए। एंड यही स्टॉक अगर यहाँ पे सस्ते दाम में आ जाता है एंड सौ क्वांटिटी अगर आपको उठानी है तो देख लेना कितना कम कैपिटल यहाँ पे लगेगा। सो कंपनी फर्स्ट क्लास है, बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर भी वापस इसमें रीजॉइन हो सकते हैं, राइट। कंपनी डेट फ्री है, आप सभी लोगों को मैं इससे पहले भी बता चुका हूँ। तो कल का दिन IRCTC के लिए देखा गया तो फॉर्मेलिटी के लिए इंपॉर्टेंट है, हम लोग बोल सकते हैं। अभी तक अगर मैं बात करूँ तो सेकंड स्टेज में शेयर होल्डर के अप्रूवल में ऐसा कोई स्प्लिट बोनस कैंसिल होते हुए ज़्यादा देखने को नहीं मिला है। बट स्टिल हम लोगों को कल के दिन के लिए IRCTC के लिए यहाँ पे बहुत ही इंपॉर्टेंट यहाँ पे फोकस बनाए रखना है। आज के दिन की बात करें 28 सितंबर तो 18% की डिलीवरीज देखने को मिल रही है। सो, यहाँ पे एक और सवाल आया था, उसको भी जरूर कवर करना चाहूँगा। आप चाहो तो ये सारी चीज़ें नोट करके रख सकते हो। सर अगर कल स्प्लिट की न्यूज़ सामने आ जाती है, रिकॉर्ड डेट एक्स डेट सामने आता है, तो क्या स्टॉक में तेजी आ सकती है? देखिए जो board of director first stage में जो अप्रूवल मिलता है ना, वहीं पे सबसे ज़्यादा तेज़ी रहती है। वो अगर हो गया तो ऑलमोस्ट पक्का पकड़ लेना क्या कि स्प्लिट बोनस हो जाएगा, क्योंकि आप लोगों ने जितने भी देखा है स्प्लिट या फिर बोनस कैंसिल हुए हुए, कौन कौन से देखे थे? अगर मैं आपको यहाँ पे बता दूँ, मुथूट फाइनेंस का हम लोगों ने स्प्लिट कैंसिल देखा था। देन हम लोगों ने यहाँ पे हिंदुस्तान एरोनॉटिकल्स लिमिटेड का भी स्प्लिट बोनस जो भी था वो कैंसिल देखने को मिला था। Then IRCON इंटरनेशनल की भी अगर हम लोग बात करें, पहले जो स्प्लिट या फिर बोनस था वो भी उन्होंने कैंसिल किया था, डेफर किया था। ये जो तीनों केसेस सिमिलर आप लोगों को देखने को मिले थे, ये फर्स्ट स्टेज में ही हुए थे। मतलब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के बैठक में ही उन्होंने कहा था कि अभी हम लोग नहीं दे रहे, हम इसको डेफर कर रहे हैं, पोस्टपोन कर रहे हैं। सो जो भी चीज़ होती है वो हमेशा फर्स्ट इसमें ही होती है। अगर फर्स्ट इसमें अगर अप्रूवल मिल गया तो समझ लेना कि बाद की तो बस एक फॉर्मेलिटीज़ बाकी है। सो IRCTC कमाल का स्टॉक है, मैं बहुत बार आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ। लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्टमेंट के लिए अच्छा है। कल क्या होगा परसों क्या होगा इससे मैं पढ़ता नहीं हूँ, आप सब लोगों को पता है। अगर मैं बात करूँ 2025, 2027, 28, 30 की, तो डेफिनेटली ये कंपनी यहीं पे नहीं, ये इसके बहुत आगे यहाँ पे रहने वाली, क्योंकि ये मोनोपोली कंपनी, इसको कोई टक्कर देने वाला फिलहाल तो नहीं है। एंड जो प्राइवेटाइजेशन की भी बात यहाँ पे हो रही थी उसमें भी IRCTC पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो बाकी कंपनियां इंटरेस्टेड ही नहीं है, क्योंकि हम बोल सकते हैं कि एक अनड्यू एडवांटेज इस कंपनी को मिल जाएगा। ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है इससे, तो कंपनी का बिजनेस तो ऐसे भी सॉलिड रहने वाला है। बहुत बार दिखा चुका हूँ कंपनी के Balance Sheet है, ये चीज़ें देखनी आनी चाहिए बार बार दोस्तों। 1300 करोड़ के रिजर्व है एंड देन कर्जे की बात करें तो जीरो आप देख सकते हो यहाँ पे, then short term borrowing zero. तो ये बताते हैं कि डेट फ्री कंपनी है, बहुत ही कमाल की कंपनी है। कैश की अगर हम लोग बात करें तो आप देख सकते हो 1100, 1200 एंड लगभग 1400 करोड़ से भी ज़्यादा का कैश देखने को मिल रहा है। सो बहुत ही कमाल की कंपनी देखने को मिल रही है। आ जाते हैं दोस्तों सेकंड स्टॉक के ऊपर। यहाँ पे हाँ, उससे पहले एक और एक इंपॉर्टेंट सवाल यहाँ पे बाकी था OFS का। यस, ये भी बहुत सारे सवाल पूछ रहे हैं, सर क्या यहाँ पे फर्दर प्रमोटर OFS लेके आ सकते हैं, इसके पहले भी हुआ था। देखिए दोस्तों मैंडेटरी OFS आप लोग प्रेडिक्ट कर सकते हो, उसके बाद का OFS हम लोग कभी भी डिसाइड यहाँ पे नहीं कर सकते। अगर वो प्रमोटर लेके आते तो नो चॉइस, हम लोगों को वो डायरेक्टली यहाँ पे मतलब न्यूज़ ही यहाँ पे समझ में यहाँ पे आ जाएगी, हम लोग उसको कभी प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। सो OFS से रिलेटेड इससे पहले भी मैं ये अपडेट आप लोगों को दे चुका था। अभी आ जाते हैं दोस्तों RVNL के ऊपर।
सो RVNL तीस रुपये का स्टॉक है, एक ज़माने में उन्नीस के आसपास हम लोग को देखने को मिलता था। जब उन्नीस के आसपास देखा था उसके बाद लगातार गिरावट गिरावट दस के आसपास आया था एंड उसके बाद बहुत सारे लोगों ने क्विट करने के बाद ये तीस तक आ गया था, लगभग साठ परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न्स। अगर मैं मैक्सिमम चार्ट पैटर्न देखता हूँ अभी थोड़ा डाउन हुआ है, वरना फिफ्टी थ्री परसेंट से ज़्यादा के रिटर्न इस छोटे से स्टॉक ने भी यहाँ पे कमा के दिए हैं। सो दोस्तों जैसे मैं हमेशा कहता हूँ रेलवे से रिलेटेड कोई भी प्रोजेक्ट्स रहते हैं तो ऐसे ही कंपनीज को यहाँ पे मिलते रहते हैं एंड RVNL से रिलेटेड एक ज़बरदस्त मेगा खबर हम लोग को यहाँ पे फिलहाल देखने को मिल रही है। सो आप देख सकते हो RVNL said that it has secured a contract from a Madhya Pradesh metro rail corporation जिसका वर्थ है लगभग 382 करोड़। यस, इतना बड़ा कॉन्ट्रैक्ट इनको यहाँ पे मिल चुका है। सो आने वाले नंबर्स में हम लोग कह सकते हैं जैसे जैसे पार्ट पेमेंट यहाँ पे होता रहेगा अच्छा खासा इनको यहाँ पे मुनाफा हम लोग को देखने को यहाँ पे ज़रूर मिलेगा। बहुत डिटेलिंग में हम लोग यहाँ पे नहीं जाते, जितना इंपॉर्टेंट पॉइंट था वो ऑलरेडी मैं आप लोगों को यहाँ पे बता चुका हूँ कि लगभग 382 करोड़ का इतना बड़ा मेगा प्रोजेक्ट यहाँ पे RVNL जैसी कंपनी को यहाँ पे मिल चुका है। आज के दिन के हिसाब से अगर फॉर्मेलिटीज़ के हिसाब से बात करूँ 28 सितंबर, सो 34% की डिलीवरीज फिलहाल हम लोग को यहाँ पे देखने को यहाँ पे मिल रही है। सो बहुत ही कमाल की कंपनी, जैसे मैंने आप लोगों को इससे पहले भी कहा है कि ऐसे स्टॉक में बहुत सारे लोग निवेश करते हैं बट उनको फास्ट रिटर्न चाहिए, तो फास्ट नहीं, जितना सस्ता स्टॉक रहेगा उतना ज़्यादा पेशेंस आपको यहाँ पे पे करना पड़ेगा, होल्ड करना पड़ेगा एंड वही सबसे बड़ा एक मतलब हम कह सकते हैं एक चैलेंजिंग पार्ट रहता है। अगर होल्ड नहीं कर सकते हो तो डेफिनेटली आने वाले कुछ सालों में हम लोग ज़रूर कह सकते हैं कि ये स्टॉक मतलब हम लोग को हायर लेवल पे ही देखने को यहाँ पे मिल सकता है। सर यहाँ पे जो मर्जर से रिलेटेड बात है तो दोस्तों आप लोगों के लिए कोई खोने वाली बात है ही नहीं। जो भी छोटी एंटिटी दूसरे एंटिटी में मर्ज होती है सो बड़ी एंटिटी को यूजुअली देखा गया तो हम लोग निराश होते हुए देखने को मिलते हैं, राइट, क्योंकि उनका परफॉर्मेंस अच्छा ही रहता है। सो छोटी एंटिटी जब भी मर्ज होती है तो उनको तो वैसे भी बाय डिफॉल्ट फायदा ही देखने को मिलता है। सो RVNL के शेयर होल्डर रहेंगे, इन द केस अगर वो यहाँ पे हम लोग को IRCON में यहाँ पे मर्ज होते हुए देखने को यहाँ पे अगर मिल जाती है सो IRCON इंटरनेशनल के कुछ शेयर्स आप लोगों को यहाँ पे प्रोपोर्शनेटली यहाँ पे मिल जाएंगे। खोने के लिए कुछ भी नहीं, इतना तो मैं आप लोगों को यहाँ पे बता सकता हूँ। और दोस्तों आखिरी स्टॉक के ऊपर अभी हम लोग आ चुके हैं। शुरुआत में मैंने जैसे आपको बताया कि IRCTC एंड RVNL की बात होने वाली, बट IRFC को भी मैं इसीलिए कवर कर रहा हूँ यहाँ पे क्योंकि बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर इसमें निवेश करके बैठे हुए हैं एंड उनको मैं अगेन कह रहा हूँ दोस्तों कि आपको बहुत ज़्यादा टाइम यहाँ पे देना पड़ेगा। RVNL में भी इसी तरीके से टाइम देना पड़ रहा था। और एक सवाल यहाँ पे आते रहते हैं, सर IRFC को एग्जिट करके क्या RVNL में ही और थोड़ा सा इन्वेस्टमेंट बढ़ाया जाए? देखिए आप चाहो तो ऐसा कर सकते हो, बट डाइवर्सिफाई रहेगा पोर्टफोलियो। डाइवर्सिफाई मतलब IRFC फाइनेंस वाली कंपनी है, एनबीएफसी वाली रेलवे से जुड़ी हुई एंड ये इंफ्रा वाली कंपनी है। सो अगर दोनों का कॉम्बिनेशन रहेगा तो अच्छी ही बात है। एक ही इसमें अगर पूरा पैसा अगर आप डाल दोगे एंड पता नहीं अगर फ्यूचर में जाके अगर कोई एक कंपनी से रिलेटेड नेगेटिव खबर आती है तो आप वहाँ पे फंस भी सकते हो। सो ज़्यादा रिटर्न्स के चक्कर में ऐसी चीज़ें नहीं करनी चाहिए। आप IRFC एंड RVNL दोनों के साथ यहाँ पे आगे बढ़ सकते हो, बट लिमिटेड अमाउंट के साथ, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया कि कंपनियां कंपेरेटिवली स्लो चल सकती है, सरकार से जुड़ी हुई कंपनीज है एंड प्लस इनका प्राइस भी छोटा है। आप देख सकते हो इतना मार्केट आगे पीछे होते रहता है, बट ये स्टॉक्स वही के वही हम लोग को देखने को मिलते हैं। देखिए इन स्टॉक्स में हम लोग को कभी भी सडनली तेजी देखने को मिलेगी, सडनली ये स्टॉक तेईस, चौबीस, पच्चीस को क्रॉस करेगा, देन वापस नॉर्मल हो जाएगा, देन सडनली वो थर्टी तक पहुंचेगा। RVNL की जर्नी अगर आप लोग देख लोगे एक बार तो आप लोगों को IRFC का भी अंदाज़ा आ जाएगा। बताने के लिए इतना मैं कह सकता हूँ, ये दोनों कंपनियां कोई खराब कंपनियां नहीं है, बट येस एक अनरियलिस्टिक एक्सपेक्टेशन मत पाल लेना, मतलब IRCTC जैसा ये रॉकेट की तरह भागेगा वैसा परफॉर्मेंस आपको इन स्टॉक्स में अभी फिलहाल तो देखने को नहीं मिलेगा। फ्यूचर में अगर इनके नंबर सुधर जाते हैं, उतने स्ट्रॉन्ग कंपनियां बन जाती है, तो डेफिनेटली हम लोग वहाँ पे तभी एक्सपेक्टेशन रख सकते हैं। सो जितने भी पॉसिबिलिटी वाली बातें थी वो सारी चीज़ें मैंने आपके सामने यहाँ पे रख दी है। अगर मैं आपकी जगह होता तो ऑब्वियसली इस कंपनी को कोई मैं पैनिक में नहीं बेचता, ना RVNL को कोई पैनिक में यहाँ पे बेचता, एंड IRCTC तो बहुत ही बढ़िया स्टॉक है। सर अच्छे रिटर्न्स मिल रहे हैं, क्या एग्जिट कर लिए जाए? देखिए आपका टारगेट अगर अचीव हो चुका है आप एग्जिट कर सकते हो, बट अगर आप बहुत ज़्यादा रिटर्न्स कमाना चाहते हो तो फिर आपको लंबी पारी खेलनी पड़ेगी, ऑप्शन ही नहीं है। एंड लंबी पारी खेलने जाओगे सो डेफिनेटली कुछ डिसीजन आपके फेवर में आएंगे, मतलब स्टॉक ज़बरदस्त भागेगा, कभी-कभी फे-, आपके फेवर में डिसीजन नहीं आएंगे, स्टॉक कंसोलिडेट करेगा, नीचे रहेगा, तो इन चीज़ों के साथ आपको डील करना पड़ने वाला है। सो अगर आप उस चीज़ के लिए डील करने के लिए तैयार हो सो डेफिनेटली आप लंबी अवधि के लिए इन स्टॉक्स को कंटिन्यू यहाँ पे कर सकते हो। सो आई आशा करता हूँ आपको वीडियो से कोई भी मदद मिली होगी, तो चाहो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर भी कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।